Tokyo Olympic 2020 के बैडमिंटन महिला विभाग में भारत की स्टार शटलर pv sindhu और इजराइल की शटलर केन्सिया पोलिकार्पोवा के बीच खेला गया, जिसमें pv sindhu 2-0 से शानदार जीत दर्ज किए। यह मैच कुल 28 मिनट का चला। पहले गेम में दोनों खिलाड़ियों के बीच 28 पॉइंट का खेल हुआ और यह गेम 13 मिनट का चला, जिसमें pv sindhu 21 point हासिल किए तो केन्सिया पोलिकार्पोवा 7 अंक हासिल करे। सबसे लगातार अंकों में pv sindhu ने 13 अंक हासिल किए तो पोलिकार्पोवा ने 2 अंक हासिल किए। भारत की स्टार शटलर pv sindhu ने बिना सर्विस करते हुए 5 अंक अर्जित किए तो वही इजराइल की शटलर 4 अंक हासिल किए। सर्विस करते हुए pv sindhu ने 16 अंक अर्जित किए तो वही पोलिकार्पोवा ने केवल 3 अंक अर्जित किए। दूसरे गेम में दोनों खिलाड़ियों के बीच 31 अंकों का खेल हुआ और यह गेम 16 मिनट का चला, जिसमें pv sindhu फिर एक बार 21 पॉइंट हासिल किए तो केन्सिया 10 अंक हासिल करे। सबसे लगातार अंकों में pv sindhu 5 अंक हासिल किए तो पोलिकार्पोवा 2 अंक हासिल किए। बिना सर्विस करते हुए pv sindhu ने 8 अंक अर्जित किए तो वही इजराइल की शटलर पोलिकार्पोवा भी 8 अंक अर्जित किए। सर्विस करते हुए pv sindhu 13 अंक अर्जित किए तो पोलिकार्पोवा ने केवल 2 अंक अर्जित किए। इसी के साथ pv sindhu आसानी से इस मैच को अपने नाम कर गई।